लेते हैं कि कैसे अर्जुन का इस्तेमाल करते हैं, जो कि AKTU का असिस्टेंट है। राइट में अर्जुन लिखा हुआ है, ये तीर सा कुछ बना हुआ है गोला, इस पर आपको टैप करना है। अभी यहाँ पे इसकी साउंड बहुत अच्छी आती है जब आप इस पे टैप करते हो और इससे बात करते हो। यहाँ पे अभी देखिए आपको एक स्क्रीन पे जो भी चीज़ें दिख रही हैं इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर देखिए लिखा है एग्जिस्टिंग स्टूडेंट, इसका मतलब हुआ कि अभी आप AKTU की यूनिवर्सिटी में मतलब आप पढ़ते हो, मतलब आप पेपर दे रहे हो, आप सारी पढ़ाई कर रहे हो, first year, second year, third year या फोर्थ ईयर में हो, ठीक है। तो ये एग्जिस्टिंग स्टूडेंट। और ये प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट होते हैं वो जो अभी तक एडमिशन नहीं लिए हैं, ठीक है, जो अभी एडमिशन लेने वाले हैं, जो AKTU यूनिवर्सिटी के बारे में जानना चाहते हैं, ठीक है, तो उनके लिए ये दूसरा ऑप्शन है प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट का, ठीक है। और अदर क्वेरीज़ का मतलब हुआ कि अगर आपको कुछ अलग चीज़ें पूछनी है, अपनी प्रॉब्लम आपको अगर कोई है तो आप अपने डायरेक्टली यहाँ पे अदर क्वेरीज़ में अपना स्पेशल एक मैसेज भेज सकते हैं AKTU को, और वो सात दिन के अंदर आपका रिप्लाई आपके मेल पे दे देगा। ओके, तो ये चीज़ होता है। तो एक्चुअली अब यहाँ पे मैं आ, आपके लिए आप एक एग्जिस्टिंग स्टूडेंट होंगे तो इसलिए मैं यहाँ पे एग्जिस्टिंग स्टूडेंट पे क्लिक करता हूँ। ओके, अब ये देखिए आपसे आपका रोल नंबर पूछ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कोई भी एक रोल नंबर डाल देता हूँ। मैंने रैंडमली एक रोल नंबर डाल डाल दिया है और यहाँ पर उसके बाद जब आप रोल नंबर डाल देते हैं फिर यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये पूछ रहा है आपका नाम लिखेगा वेलकम और अनिरुद्ध सिंह, ठीक है, ये रोल नंबर जिसका भी होगा उसका नाम लिख के आ जाएगा और how how can I help you लिखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पर आपको इतने ये जो भी यहाँ चीज़ें दिखा रहा है इससे रिलेटेड आप क्वेश्चन इससे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इसका कैसे उपयोग करना है मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए लिखा है रिज़ल्ट अपडेट, यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ फिर यहाँ पर देखिए कौन सा रिज़ल्ट, क्या प्रॉब्लम है आपको, ग्रेस मार्क्स ग्रेस मार्क्स से रिलेटेड कोई चीज़ पूछना है, कैरी ओवर रिज़ल्ट, मान लीजिए मैंने यहाँ पे कैरी ओवर रिज़ल्ट पे क्लिक किया तो इन्होंने ये लिख के बता दिया मुझे कि मैं कैसे अपना जो भी अगर प्रॉब्लम है, if your carry over related you have to email first room attendance with subject code, आपको देखना होगा, ठीक है। और लिखा है कि एन एप्लीकेशन रिटर्न, एक एप्लीकेशन लिखना होगा और ठीक है, और अपनी अटेंडेंस का आपको पूरा अपडेट करवा लेना पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा, और उसके बाद आपको एक मतलब मेल कर देना है। यहाँ पर देखिए मेल आईडी लिखी हुई है, ठीक है, और सात दिन के अंदर your complaint will be resolve within seven working days लिखा हुआ है। ओके, तो इसी तरह आप कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे मान लीजिए इनसे एक क्वेश्चन मैंने पूछ लिया, अब मैं मुझे दूसरा क्वेश्चन पूछना है तो यहाँ पर देखिए ऊपर स्टार्ट अगेन पे मुझे क्लिक करना होगा, तो देखिए फिर से वही पेज आ गया। ओके, तो यहाँ पे मैं फिर से एग्जिस्टिंग स्टूडेंट पे क्लिक करता हूँ, या मैं इस बार कुछ और डाल के देखता हूँ। यहाँ पे पहले मैं रोल नंबर कोई एक डाल दूँ, तो गाइज़ यहाँ पे मैंने एक रैंडमली फिर से एक रोल नंबर डाल दिया है, उनका नाम लिख के आएगा आंसर अहमद, ठीक है, ये किसी का भी है। उसके बाद यहाँ पे अगर मुझे और कुछ करवाना है मैं यहाँ से कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए मुझे नेम करेक्शन, मेरे फादर का नाम मेरे मार्कशीट में गलत है AKTU की, जो भी मतलब रिजल्ट आता है, तो वहाँ पे नेम करेक्शन पे क्लिक करूँगा। मतलब मैं आपको सिंपली यहाँ पे लिखा हुआ how I can apply, okay, यहाँ पर ओके क्लिक क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है dear student you have to email your high school tenth certificate with an application on student helpline at the rate A K T U dot A C dot in having subject, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बोला है कि आपको अपना हाई स्कूल की मार्कशीट और अपना एक एप्लीकेशन लिखना है हिंदी में और उसे आपको इस मेल आईडी पे भेज देना है, तो आपका जो भी होगा करेक्ट कर दिया जाएगा। चलिए कुछ और देख लेते हैं। स्टार्ट अगेन पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे मैं आपको एक दोस्तों यहाँ पे दिखाता हूँ, अगर आप एक नए स्टूडेंट हैं, अभी AKTU में आपका एडमिशन नहीं हुआ है, मतलब आप अभी एक प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट हैं, तो आप इसका कैसे इस्तेमाल करेंगे। प्रोस्पेक्टिव इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ देखिए ये अपना पूरा डिटेल बता रहा है अपनी वेबसाइट का, ठीक है। एडमिशन कै, कैसे, कौन कौन से इसमें कोर्स है AKTU में, अबाउट यूनिवर्सिटी, ठीक है, सर्कुलर कैसा कहाँ पे आता है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होगा, ट्रेनिंग प्लेसमेंट क्या है, फोटो गैलरी और टाइमिंग, मतलब ये पूरी वेबसाइट के बारे में आपको बता रहा है और AKTU के बारे में आपको नॉलेज दे रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें है, ठीक है। यहाँ सोशल मीडिया देखिए लास्ट में लिखा है, इसका मतलब यार ट्विटर अकाउंट, फेसबुक अकाउंट जो AKTU का ऑफिशियल है वो यहाँ पे आपको बता देगा, ओके। तो फिलहाल इससे हमको मतलब नहीं है। फिर से मैं यहाँ पे स्टार्ट अगेन पे क्लिक करता हूँ, ओके। अब आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपको मान लीजिए कोई क्वेरी पूछनी है तो आप कैसे पूछ सकते हैं। यहाँ देखिए अदर क्वेरी पे क्लिक करेंगे, ओके। तो यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछ रहा है कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, तो मुझे क्या है, मुझे मान लीजिए ग्रेस चाहिए, तो यहाँ पे मैं ग्रेस लिख देता हूँ, वॉन्ट ग्रेस, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ वॉन्ट ग्रेस, ओके। इसको मैं ओके करता हूँ। अब यहाँ पे पूछ रहा है अपना नाम, तो मैं मान लीजिए मैं कुछ भी नाम यहाँ पे डाल देता हूँ फ़िलहाल, ये आ, ओके शुभम मेरा नाम है तो ये मैंने डाल दिया, ओके मैंने डाल दिया। अब इसे आपसे आपकी आईडी मांगेगा, यहाँ पे देखिए ये मैंने लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर पूछ रहे हैं, मैं रैंडमली नाइन एट सेवन कुछ भी लिख दिया, ओके। इसके बाद मैं ओके करता हूँ। अब यहाँ पर देखिए AKTU के पास ये मैसेज गया होगा इस तरह का एक, देखिए लिखा है thank you Shubham Gupta for submitting your queries, we will get back you as soon as possible. यहाँ पे ये मुझे इस मेल आईडी पे मेल कर देंगे, ओके, और एक मैसेज भी कर देंगे यहाँ पे। तो इस तरह से आप कोई भी अपना मतलब वो कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की क्वेरीज़ का आंसर ले सकते हैं। यहाँ पर ये मुझे कांटेक्ट करेंगे जो भी मैंने मेल आईडी दी है और ये नंबर दिया है। तो फ़िलहाल तो मैंने इसे रैंडमली कुछ भी डाल दिया था।
तो इसका कोई मतलब नहीं है दोस्तों। आ, आपको दिखाने के लिए मैंने इसे समझाया। तो I hope आप समझ गए होंगे दोस्तों कि अर्जुन ये कैसे काम कर रहा है, कैसा ये बोट है, और मुझे तो अच्छा लगा। और दोस्तों कभी कभी प्रॉब्लम होगी किसी स्टूडेंट को तो डायरेक्टली यहाँ से सोल्यूशन ले पाएगा। तो I hope दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों अभी अपने दोस्तों को आप इसे शेयर कर सकते हैं, जिसे नहीं पता वो इसके बारे में जानेंगे और इसका इस्तेमाल करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों इस चैनल पे नए आ गए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब।